पूज जूलेला जैनती समारो समिती की ओर से इस वर्ष चेटी चंड 16 दिवसिय पक्वाड़ा जो महुत्साओं के रुप में आयोजित किया जना है इसके धरम दोजा पूजन के साथ 13 मार्श को जतुई दर्वार अजमेर में संतों महात्माओं के आशिरवात से शुवारम कि कलोनियों में वा सामाजिक धार्मिक संगठनों के सयोग से कारिकम तै किये गए हैं जिनको इस्थानिय कलाकरों वा अन्य बच्चों द्वारा तैयार कारिकमों की प्रस्तुति पर यह आयोजन किये जाएंगे चेटी चंड 23 मार्श को शेहर में निकलने वाले विशाल शोब सामाजिक संगठनों वा धार्मिक व्यापारी संगठनों द्वारा स्वागत सतकार किया जाएगा इस वर्ष 23 मार्श को ही वीर सपूत हेमू कालनी के जनम शतादी वर्ष भी है सोवा जनम दिवस होने के उपलक्ष में हैमू कालनी के जीवन के भी प्रसंग इसमें जोड़ जाएंगे जिसे हेमू कालनी के जीवन से प्रणा ले जा सके देश भक्ति आदरत कारिकम भी किये जाएंगे सामाजिक संगठनों की पैठक इस सम्भन में स्वामी कॉम्पलेक्स में हो चुकी है जिन्होंने अपनी रूप रिखा तयार करके कारिकमों को अच्छे तरीके सा और रोगों का जड़से इलाज हमारे याँ पंच कर्म पत्धती, वमन विरेचन, नस्यवस्ती, रक्त मोक्षन और शिरोधारा से रोगों का जड़से इलाज किया जाता है साथी रोग प्रतिरोधक शमता को बढ़ाना, शरीर से विशाफ्त तत्वों को निकालना, अतिरिक्त चर्विक कम करना, वाही का तंत्र, वो मनोवज्यानिक प्रणाली में संतुलन करना, आधी अनेक इलाज किया जाते हैं जैसे कि वमन, विरेचन, रत्मूक्षन, नस्य वगरा, शिरोधरा, जो लंबे समय से जो हमारे शरीर के अंदर जमा जो टॉक्सिन्स वगरा हैं, वो बाहर निकाले जाएंगे और जो हमारा शरीर है वो शुद्ध हो जाएगा तो डिजीज अपने आप जड़ से क्योर हो ज नंबर बन चक्की से पिसे शुद्ध मसाले और सभी तरह के अनाच, अपनी आखों के सामने पिस्वाय, रसोई से संबंदिक कोई भी मसाला या अनाच, 100% शुद्ध कच्ची घानी तेल, रसोई से जुड़ा हर तरह का सामान उपलब्द, साधी 2,000 रुपे के खरिदारी प 90152 बने के खरिएान पिसे नहांने पिसे जुद़ादारी ओानी तरह के अनाच, 100% शुद्ध प्ला में उपलब्द, साध्द भी चारी तुद्ध से सामने पिसे से जुद्ध तरह के अनाच, अठयाओ ऑ apenas 2,000 बनाच, हो एंसरे टेजारी आखे पैशले फश्फे कैने अरे रर